तो प्लीज एक बार देखें, ध्यान से समझें, क्वेश्चनों को अच्छे से करें, ठीक है, बिल्कुल अच्छे से करना है, ध्यान से करना है। देखो कैसे करेंगे। हमने आपको बताया था स्टार्टिंग में ही, शुरू में बताया था कि हमारा जब भी टेंजेंट से, देखो ये जो टेंजेंट है, आप बहुत क्लियर सी बात समझ लो एक बात मेरी, ये सर्कल है, इस पर बने दो टेंजेंट हैं, ठीक है, इस पर दो टेंजेंट बने हैं। ये सर्कल भाई गोल तो नहीं बन पाएगा हमसे, तो एक काम करते हैं गोल सर्कल यहीं से ले लेते हैं। ये बन गया एक सर्कल, इस पर दो टेंजेंट हैं, क्या है, दो टेंजेंट, एक तो ये रहा, ठीक है, और दूसरा ये रहा। ये दोनों यहाँ टच करते हैं, यहाँ टच करते हैं। अब सेंटर से आपको पता है कि रेडियस टेंजेंट पे क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। रेडियस टेंजेंट पे क्या होती है, परपेंडिकुलर होती है। Radius is always perpendicular to their tangent. Tangent पे परपेंडिकुलर होती है बच्चा, ध्यान रखना। तो यहाँ परपेंडिकुलर है और ये एंगल आपको दिया है, ये ओ है और एंगल कितना दिया है, 115 डिग्री, और ये एंगल आपसे पूछा गया है, ठीक है, पी क्यू और टी। ये जो क्वेश्चन है ना, देखो सिर्फ एक नंबर के लिए अगर आता है तो सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल जरूरत नहीं है। आप मैंने बताया, देखो ये कितना है, ये एक बना क्या, ये एक आपका क्वाड्रिलेटरल बना ओ पी टी क्यू। क्या बना, क्वाड्रिलेटरल ओ पी टी क्यू। भैया क्वाड्रिलेटरल में सभी कोणों का योग कितना होता है, 360 होता है। कितना होता है, 360। तो 360 होता है, तो देखो ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री है ना, तो ये 90 और ये 90, दो 180 हो गए, बचे कितने, 180। यानी कि इस एंगल का और इस एंगल का योग यानी कि सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। एम आई राइट, 180 होगा। यानी कि angle POQ plus angle PTQ always is equal to 180 degree, ठीक है, हमेशा कितना होगा, 180 डिग्री के बराबर। अब आपको एक एंगल दिया है 115 प्लस एंगल आपसे पूछा गया PTQ बराबर 180, क्या कर दो, 115 को माइनस कर दो, 180 माइनस 115 कितना आ गया, बोलो बच्चा कितना हुआ, 55 बचा, कितना, पैंसठ, सॉरी 65 डिग्री। तो एंगल PTQ आ गया 65 डिग्री। बस इतना ही करना है। क्या करना है, 180 में से माइनस कर दो, चाहे इधर दिया हो ये पूछा हो, चाहे इधर दिया हो ये पूछा हो, दोनों में से क्या करना है, 180 में से घटा दो। सिंपल, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है।